dbt स्टेटस पर किसी का Created आ रहा है, किसी का अपडेट करके लिखा आ रहा है और किसी का रिजेक्ट आ रहा है। किसान सम्मान निधि योजना का पैसा नहीं आ रहा है। दोस्तों अगर आपका भी ये सवाल है तो दोस्तों इस वीडियो का अंत तक बना रहिएगा। dbt क्या होता है, dbt वेरिफिकेशन कैसे काम करता है और जिन लाभार्थी का रिजेक्ट आ रहा है और रिजेक्ट होने का रीजन के हिसाब से आपको समाधान कैसे करना होगा और Created से अपडेट कैसे करना होगा, इसके बारे में भी जानकारी मिलने वाला है। Created से अपडेट कैसे करना होगा और जिन लाभार्थी का अपडेट होने के बाद भी पैसा नहीं मिल रहा है उन सभी लाभार्थी को क्या करना होगा, ए टू जेड जानकारी हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। सबसे पहले तो सभी लाभार्थी को किसान सम्मान निधि योजना का रजिस्ट्रेशन नंबर से आप dbt पोर्टल पर जाके अपने स्टेटस को चेक कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे नए किसान हैं जिन किसान को dbt पोर्टल की स्टेटस चेक करना नहीं आता है। उनको सिर्फ एक ही सवाल है कि मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल चुका है लेकिन किसान सम्मान निधि योजना का पैसा अब तक नहीं मिला। क्यों नहीं मिला इसके बारे में भी जानकारी नहीं है, सिर्फ ये पता है कि इंस्टॉलमेंट नहीं मिला। इसके लिए सभी लाभार्थी को सबसे पहले अपने ही मोबाइल फोन में कोई भी एक इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करना है और इस पर चार्ज करना है PFMS। चार्ज करने के बाद आपके चार्ज रिजल्ट ओपन हो जाएगा। किसी किसी लाभार्थी के मोबाइल फोन में पुरानी वर्जन की डाटा ओपन होगा, किसी का नई वर्जन की डाटा ओपन होगा। तो दोस्तों सभी को P F M S dot N I C dot in की पोर्टल पर क्लिक करना है। करने के बाद P F M S dot N I C की नई पोर्टल ओपन हो जाएगा। ये पोर्टल का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसी पर आने के बाद अभी आपको ये जो थ्री लाइन बार है इसी पर क्लिक करना होगा। करने के बाद ये जो पेमेंट स्टेटस है इसी पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे से लेके दो नंबर की dbt स्टेटस ट्रैकर पर क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली आपको इसमें कैटेगरी pmkisan सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद dbt स्टेटस को सेलेक्ट करना है। अगर आपको पेमेंट नहीं मिला तो आप dbt स्टेटस को चेक कीजिएगा, यानी कि बेनिफिशियरी वैलिडेशन पर क्लिक कीजिएगा। बेनिफिशियरी वैलिडेशन पर क्लिक करने के बाद अभी आपको एंटर एप्लीकेशन आईडी के जगह pmkisan की रजिस्ट्रेशन नंबर पेश करना होगा। रजिस्ट्रेशन नंबर पेश करने के बाद जो भी कैप्चा इस पर दिखाई दे रहे हैं सेम कैप्चा कोड आपको यह वर्ड वेरिफिकेशन के जगह डालना होगा। वर्ड वेरिफिकेशन के जगह डालने के बाद चार्ज पर क्लिक करना होगा। चार्ज पर क्लिक करने के बाद dbt पोर्टल की डाटा ओपन हो जाएगा। जैसे कि बेनिफिशियरी डिटेल्स ओपन हो चुका है। यह लाभार्थी का देखिए बेनिफिशियरी जो डिटेल्स है कितने दिनों से अपडेट करके बता रहे हैं, इस पर लिखा है 2019, मतलब ये लाभार्थी को 2019 से लेके अब तक एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिला और इंस्टॉलमेंट ना आने का रीजन एक ही बता रहे हैं कि Created अपडेट नहीं हुआ है। और अपडेट क्यों नहीं हुआ इसके बारे में भी जानकारी देंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं dbt पोर्टल होता क्या है, dbt कैसे काम करता है। देखिए किसान सम्मान निधि योजना का जो dbt पोर्टल है, यह पोर्टल के मदद से सभी लाभार्थी अपने स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं, पेमेंट को ट्रैक कर सकते हैं, कितने तो रुका हुआ है, पेमेंट पेंडिंग एट बैंक आ रहा है या पेमेंट पेंडिंग एट डिस्ट्रिक्ट आ रहा है या पेमेंट रिजेक्ट आ रहा है, ये तो जानकारी ले सकते हैं। dbt का फुल मीनिंग होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। सरकारी योजना रिलेटेड जितने भी अमाउंट लाभार्थी को दिया जाता है, जो आपको फिर से वापस करने का जरूरी नहीं होता है, उसको कहा जाता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। अगर आपको किसान सम्मान निधि योजना की पैसा मिला है वो भी आपका dbt के तहत मिलेगा और dbt पोर्टल से वेरिफिकेशन होके ही मिलेगा। किसान सम्मान निधि योजना की स्टेटस पर लैंड सीडिंग, इक्यासी, आधार सीडिंग सही होने के बाद भी अगर आपका dbt ट्रैकर पर रिजेक्ट होगा तो पैसा नहीं मिलेगा। dbt पर भी आपका वेरिफिकेशन सही करके dbt पर भी सही होना बहुत जरूरी है, उसके बाद ही आपके dbt का लाभ उठा सकते हैं। और dbt काम कैसे करते हैं, देखिए dbt जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की जो पोर्टल है ये हर महीना में एक बार वेरिफिकेशन की जाती है। अगर आपका आधार सेटिंग और आधार dbt लिंक सही होगा तब भी आपका वेरिफिकेशन ट्रांसफर होगा। अगर आपका आधार बैंक अकाउंट से सही एक बैंक पर लिंक नहीं होगा तो आपका आधार सेटिंग यानी कि dbt वेरिफिकेशन नहीं होगा। जैसे कि यह लाभार्थी का 2019 के बाद और वेरिफिकेशन नहीं हुआ, इसका मतलब यह लाभार्थी बैंक अकाउंट यानी सही बैंक पर जाके पर जाके आधार को लिंक नहीं किया, यानी कि आधार ऑथेंटिकेशन को सक्सेस नहीं किया, जिसकी वजह से लाभार्थी का 2019 से dbt का वेरिफिकेशन नहीं हुआ है। लेकिन 2019 से लेकर 26 तक अब तक हजारों बार dbt के वेरिफिकेशन हो चुका है। हर महीना में एक बार वेरिफिकेशन की जाती है। सोलह नंबर का इंस्टॉलमेंट जारी होने से पहले दो तीन बार भी PFMS की यानी कि dbt की वेरिफिकेशन हुआ था। अभी हम मेन टॉपिक पर बात करते हैं, जिन जिन लाभार्थी का Created आ रहे हैं उन सभी लाभार्थी को क्या करना होगा। सबसे पहले तो फ्लो करना होगा कि इसमें आपका अकाउंट नंबर शो कर रहा है या नहीं कर रहा है, उसके बाद इसमें बैंक नेम शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर आप सभी का इसमें अकाउंट नंबर और बैंक नेम शो कर रहा है तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। सबसे पहले आपको आधार की वेरिफिकेशन करा के PFMS डाटा रिकॉर्ड की जगह एक्सेप्ट करना होगा, क्योंकि आपका अपडेट अब तक अकाउंट मोड है, आधार अपडेट नहीं हुआ है। सबसे पहले आधार को अपडेट करना होगा। आधार अपडेट आप सब लोग कैसे कर सकते हो उस टॉपिक का ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। अगर आपका आधार अपडेट नहीं हुआ है तो दोस्तों मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, व्हाट्सएप पर कनेक्ट कीजिएगा। जिन जिन लाभार्थी का इसमें आधार नंबर की फोर डिजिट आ चुका है, अकाउंट नंबर ब्लैंक बता रहे हैं, इसमें अकाउंट नंबर ब्लैंक आ रहा है और इसमें Created आ रहा है, उन सभी लाभार्थियों को क्या करना होगा, सिर्फ एक ही काम करना है कि आपने जो बैंक अकाउंट है इसको पोस्ट ऑफिस पर लिंक करें, यानी कि पोस्ट ऑफिस पर खाता खोल के आप आधार को लिंक कर दीजिएगा, ये जो Created से अपडेट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। और अपना आधार ऑथेंटिकेशन लिस्ट पर नाम है कि नहीं ये भी चेक कीजिएगा, क्योंकि मैंने नेक्स्ट अपडेट आधार ऑथेंटिकेशन के बारे में दिया था, उसी वीडियो का लिंक मैंने आई बटन पर दे दूंगा, वरना ये वीडियो का नीचे से जो भी वीडियो आएगा वो देखिएगा तो आपको आधार ऑथेंटिकेशन की वेरिफिकेशन की जांच मिलेगी। अभी हम जानते हैं जिन जिन लाभार्थी का अपडेट आ चुका है उन सभी लाभार्थी को अगर पैसा नहीं मिला तो दोस्तों क्या करना होगा। सबसे पहले तो देखिए ये लाभार्थी का क्या बता रहे हैं, अपडेट आ रहे हैं और अपडेट 2020 से आ रहे हैं। ये लाभार्थी का भी सेम बता रहे हैं कि अकाउंट नंबर शो कर रहे हैं और उसमें बैंक नेम शो कर रहे हैं, लेकिन आधार नंबर की फोर डिजिट शो नहीं कर रहे। ये इसका भी सेम है, जिसका Created है इसका भी सेम है। अगर आपका इसमें आधार नंबर चार डिजिट शो कर रहा है, अकाउंट नंबर ब्लैंक आ रहा है और बैंक नेम ब्लैंक आ रहा है, अपडेट आ रहा है तो आपको पैसा मिलेगा। अगर आपका पोस्ट ऑफिस पर खाता है तो सत्रह नंबर के इंस्टॉलमेंट के टाइम आपको हंड्रेड परसेंट पैसा मिल जाएगा। और जिन जिन लाभार्थी का इसमें आधार नंबर ब्लैंक बता रहे हैं लेकिन अकाउंट नंबर और बैंक नेम शो कर रहे हैं, उन सभी लाभार्थी पोस्ट ऑफिस पर लिंक करके आधार ऑथेंटिकेशन को चेक कीजिएगा।
अभी हम जानते हैं जिन जिन लाभार्थी का रिजेक्ट आ रहा है उन सभी लाभार्थी क्या कर सकते हैं। जैसे कि ये लाभार्थी का रिजेक्ट आ रहा है और रिजेक्ट होने का रीजन देखिए, एक कोड कोड आ रहा है, कोड के हिसाब से duplicate beneficiary name, bank account no and bank name not allowed for same scheme. मतलब जो भी बैंक अकाउंट आपने pmkisan के साथ लिंक किया, यानी कि pmkisan में वेरिफिकेशन कराया, वो बैंक अकाउंट pmkisan जो योजना की लाभ उठाने के लिए एलिजिबल नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपके बैंक अकाउंट को चेंज करना होगा। सिर्फ अगर आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आप बैंक अकाउंट को चेंज कर दीजिएगा और भी कुछ मत कीजिएगा, आपका रिजेक्ट से अपडेट हंड्रेड परसेंट होगा। आप पोस्ट ऑफिस पर खाता खोले, एयरटेल पेमेंट बैंक पर खाता खोले या पंजाब नेशनल बैंक पर खाता खोले, जो मैंने बैंक बता दिया उसी बैंक पर खाता खोल के आप आधार dbt एनपीसीआई पर एक्टिव कर दीजिएगा, क्योंकि एनपीसीआई पर एक्टिव करना भी मैंडेटरी है। National payment corporation of India की तरफ से आपका dbt वेरिफिकेशन इजी तरफ से की जाती है, इसके लिए आपका एनपीसीआई एक्टिव करना भी मैंडेटरी है। एनपीसीआई dbt आप लोग कैसे एक्टिव कर सकते हैं उस टॉपिक का ऊपर मैंने वीडियो बना दिया है, वीडियो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके जरूर देखिएगा। और दोस्तों किसान सम्मान निधि योजना की तरफ से अगर आपको और भी जानकारी चाहिए, अगर आपको और भी समस्या बता रहे हैं तो दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो में समझने में तो प्रॉब्लम हुआ है तो वो भी आप कमेंट करके बता दीजिएगा। चैनल पे पहले बार विजिट किया सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को अलाउ कीजिएगा, दूसरे किसान के पास शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।